हेलो एवरीवन वल्कम टो आवर चैनल आज हम हमारे चैनल में शुरू करने जा रहे हैं और एक नया कोर्स जिस पर्टिकुलर कोर्स का नाम है MS पावर पॉइंट तो इस पर्टिकुलर कोर्स में हम बेसिक से लेके एडवांच जितने भी टॉपिक्स हैं सारे टॉपिक्स को वन वाई वन कवर करेंगे तो कनेक्ट रहें और चलिए शुरू करते हैं फर्स्ट क्लास इस पर्टिकुलर कोर्स MS पावर पॉइंट का ओके तो इस पर्टिकुलर सॉप्ट्वियर को हम बोलते हैं प्रेजन्टेशन सॉप्ट्वियर जैसे कि लास्ट कुछ क्लासेस में अल्रेड़ी हमने दो पॉर्सेस कम्प्लिट कर लिया है जैसे कि MS वर्ड एंड MS एक्सल MS Word को जैसे हम एक Word processor software बोलते हैं MS Excel को जैसे एक Spreadset software बोलते हैं वैसे ही MS PowerPoint को हम एक तरह का presentation software बोलते हैं तो इस तरह के software को हम presentation software क्यों बोलते हैं क्योंकि इस तरह के software को use करके हम किसी भी तरह के presentations बना सकते हैं तो हमें यह पता चला कि जिस तरह के software को use करके जिस तरह के application software को use करके हम presentation बना सकते हैं वो होता है presentation software जिसका एक example क्या है ms powerpoint पर ये presentation होता क्या है real life में हम ये presentation वाला काम almost हर कोई करते हैं जैसे कि एक real life example लेते हैं suppose कोई science exhibition है उस science exhibition में हम में से कोई participate किये हैं और उस science exhibition में जो judges आये हैं उनके सामने हम हमारे project को क्या करेंगे present करेंगे तो उस present करने के process को हम क्या बोलेंगे presentation तो presentation का मतलब क्या है presentation means describing a concept okay describing a concept that we have designed हमने अगर कुछ design किया है कोई concept को उसको अगर हम describe कर रहे हैं तो उस describe करने की art को उस describe करने की process को हम क्या बोलेंगे presentation okay बहुत ही simple way में समझा गया presentation क्या है हम हर कोई हम हमारे daily life में presentations करते ही हैं तो वैसे ही अगर हम computer को use करके कोई presentation बनाना चाहते हैं जिसको हम किसी के सामने जाके present करेंगे किसी को describe करेंगे तो वह हम जिस software के द्वारा कर सकते हैं उस software को को बोलते है presentation software और उस presentation software का एक example हम बोल सकते हैं MS powerpoint so MS powerpoint एक ऐसा application software है जो कि presentation software की तरह काम करता है मतलब इस software को use करके हम presentations बना सकते हैं जो कि school colleges offices में presentation देने में हमें मदद करता है जैसे कि school में मुझे बच्चों को कुछ describe करना है offices में meeting में मुझे कुछ describe करना है colleges में मुझे बच्चों को कुछ describe करना है तो उसके लिए मुझे presentation बनाना पड़ेगा और उस presentation को को बनाने के लिए हम यूज कर सकते हैं MS PowerPoint को क्योंकि एक presentation software है और यह वो सारे tools हमें provide करता है जो हमें चाहिए presentation बनाने के लिए okay so I think आप लोगों को समझ आ चुका है कि यह presentation actually होता क्या है और presentation बनाने के लिए जो software हम यूज करते हैं वो presentation software है और वो presentation software का एक example है MS PowerPoint जो कि Microsoft company के द्वारा सारे Windows operating system वाले computer में हमें provide किया गया होता है ओके next जो की MS office package का एक part है कौन सा MS PowerPoint तो अगर हम MS word को यूज करके कोई भी document बनाते थे उसको save करते थे तो उसका extension जो है वो क्या होता था या तो .doc या तो .docx होता था वैसे ही MS Excel को यूज करके अगर हम कोई workbook बनाते थे कोई file बनाते थे तो उसको save करते वक्त उसका extension क्या होता था .xls और .xlsx होता था ये extension क्या होते हैं already हम discuss किये हैं ये extensions हमें बताता है कि हमारे जो file है वो किस तरह का file है word file है या excel file है या powerpoint file है या music file है या video file है या image file है या pdf file है किस तरह का file है हमारा उसको describe करता है कौन extension ओके वैसे ही अगर हम powerpoint MS powerpoint software को use करके कोई भी presentation file बनाते हैं तो उसको जब हम save करेंगे तो इसका भी कुछ ना कुछ extension होगा तो क्या होता है extension इसका dot ppt और dot pptx यह depend करता है version के उपर कुछ-कुछ में dot ppt extension होता है कुछ-कुछ में dot pptx extension होता है तो MS powerpoint को use करके हम बना सकते हैं presentation कोई भी presentation अगर बनाते हैं तो उसको हम हमारे सिस्टम में save करके रखना चाहेंगे तो हमारे सिस्टम में save करके रखने के लिए उस file को हम जो extension यूज करते हैं वह extension क्या है या तो dot ppt या तो dot pptx इतना clear हो गया basic fundamentals जो है MS powerpoint का वह clear हो गया अभी हम देखेंगे how can we start MS powerpoint MS powerpoint को अगर हम start करना चाहते हैं तो कैसे करें simple तरीका जैसे MS word जैसे MS excel को करते आए हैं वही sim तरीके से करना है search option में चले जाना है search option में चले जाने के बाद वहाँ पे simply हमें लिख लेना है powerpoint ओके simply वहाँ पे लिख लेना है powerpoint powerpoint वहाँ पे लिख लेने के बाद हमें simply क्या करना है जो powerpoint का जो भी version हमारे system में होगा वह हमें हमारे screen में दिखा देगा उस particular version को हमें क्या करना है उसके उपर दो बार left click करके उसको open कर देना है दो बार उसके उपर left click कर देना है तो वो क्या होगा automatically loading होके जैसे की screen में देख सकते हो loading होके automatically open होगा open होने के बाद जैसे MS word में blank document में क्लिक करते थे MS excel में blank workbook में क्लिक करते थे वैसे ही MS powerpoint में हम blank presentation में क्लिक करेंगे blank presentation के उपर क्लिक कर देंगे तो वो हमारा जो MS powerpoint का window है या फिर MS powerpoint का screen है वो open होके हमारे monitor में आ जाएगा जैसे की यहां भी देख सकते हो आप लोगों को समझ आ गया कि अगर हम MS powerpoint को open करना चाहते हैं कैसे कर सकते हैं search option में powerpoint लिखो powerpoint का जो भी version हमारे system में होगा वो आ जाएगा उसके उपर left click दो बार करके उसको open कर दो उसके बाद blank presentation में क्लिक कर दो और यहां पे हमारा जो MS powerpoint का window है वो open होके हमारे screen में आ जाएगा ओके तो आई थिंग आज के class में जिस topic के बारे में हमने discuss किया आप लोगों को समझ आ चुका है next class में हम discuss करेंगे ऐसे और कुछ topic के बारे में आज के लिए इतना ही थैंक यू